एक से तीन जून तक राइगड में राश्ट्री रमायन महुतसफ का आयोजन किया जा रहा है इसकी जानकारी मंगलवार को सियम वुपेश बगेल ने दी रिपोर्ट देखिए सालों तक बीजेपी भवान के नाम पर राजनीती करती आई है और लग रहा है कि अब कॉंग्रिस को समच में आ गया है कि राजनीती में राम का नाम ही उसके लिए संजीविनी थाबित होगा और ऐसा हम क्यों कह रहे हैं इसे समचने के लिए आपको सियम वुपेश बगेल का ये ट्वीट जरूर देखना चाहिए इस ट्वीट में सियम वुपेश बगेल ने जानकारी दी है कि रायगड के राम लिला मैदान में एक से लेकर तीन जुन तक राष्ट्री रमायन महुटसब होगा जो कि अरणिकांड के प्रसंगों पर केंद्रित होगा आपको यह सुचित करते हुए मुझे बहुत हर्स हो रहा है कि रायगड के राम लिला मैदान में एक जुन से तीन जुन तक हम रामायन महुटसब का आयजन कर रहे हैं महीं दूसरी तरफ मत्रदेश में कॉंग्रिस ने मंगलवाद को सभी जिला और विधान सभा मुख्यालियों के मंदर में हनुमान चौलीसा का पाठ किया जिसके बाद बीचेपी कॉंग्रिस के बीच बजरंग बली के राजनीती करण पर बहस बाजी देखने को मिली अब यह आप यह देख रहे होंगे जिस विचार धार का जन्मी धर्म के आदार पर देश को तोड़ने के लिए वो वो कॉंग्रिस पर आरोप लगा रही कि हम लोग बजरंग बली के नाम पर राजनीती कर रहे हैं यानी राम और उनके भक्त बजरंग बली के नाम पर मधवरेश शतीत कर में राजनीतिक स्कोर करने के रेस लगी है बाजी किसके हाथ लगती है राम और बजरंग बली का साथ किस प्रदेश में किसको मिलता है यह कुछ महीने बार पता चल भी जाएगा